जो लोग माँ दुर्गा की पूजा करते हैं, नवरात्रे करते हैं, वो शेर से बहुत प्यार करते हैं। उनको अपने घर में शेर अवश्य ही लाना चाहिए। स्पेशली जो लोग शेर लाने के इच्छुक हैं, वो शेर का पोस्टर भी लगाते हैं तो बहुत फ़ायदा मिलता है। आप अपने मकान का वास्तु दोष दूर करने के लिए दहाड़ते हुए शेर का चित्र अपने बाथरूम में लगाते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। नेगेटिव ऊर्जा से आपको मुक्ति मिलती है। लेकिन जो शेर का मूर्ति होती है, जैसे आप इस पीतल के शेर को देख रहे हैं, पीतल का शेर घर में रखना बहुत ज़्यादा शुभ होता है। बृहस्पति को तो उन्नत करता ही है, पीतल धातु जो होती है बृहस्पति की कारक चीज़ों में है और पीतल का आप अपने घर में प्रयोग करते हैं तो आपका बृहस्पति अच्छा होता है। बृहस्पति अच्छा होने से आपके अंदर वो कुशलता आती है जो स्त्रियोचित गुण के लिए अनिवार्य होती है। जो जिसका स्त्री का बृहस्पति चार नंबर के साथ होता है, यानी कर्क राशि में होता है, वो बहुत गुणों की खान होती है। और ऐसी स्त्री ये जानती है कि शेर की ताकत ताकत क्या होती है। ऐसी स्त्रियों के घर में हमने शेर की मूर्ति देखी है। आपको अगर शेर का सपना आता है तो इसका मतलब है माता रानी आपके घर में आ चुकी हैं और आप उनके दर, दरबार में आपकी हाजिरी लग चुकी है, ऐसा आपको मानना चाहिए। माता रानी आशीर्वाद देने के लिए खुद भी प्रकट होती हैं। अगर आपको कोई छोटी कन्या या बालिका दिखाई दे स्वप्न में तो माता रानी ही रूप धर कर आई हैं आपको आशीर्वाद देने के लिए, ऐसा आपको मानना चाहिए। शेर की मूर्ति आप वास्तु के हिसाब से अपने घर के मंदिर में रख सकते हैं जो ईशान कोण में होता है, या आप पूरब दिशा में भी शेर की मूर्ति रख सकते हैं। ब्रास का जो शेर होता है बहुत आसानी से आपको मिल जाएगा। जो लोग जो पीतल की वस्तुएँ बनाते हैं और डेकोरेटिव आइटम बनाते हैं वो लोग रखते हैं। हमने भी ये जो शेर की मूर्ति है कहीं से ली है और हमने भी उसको अपने घर में रखा है और चमत्कारिक रूप से इसका लाभ हमने लिया है। हमको असीम शक्ति का अनुभव हुआ है, जैसे माता रानी की हमारे ऊपर विशेष कृपा है, हमेशा ऐसा अनुभव हमको होता है। तो आप भी शेर की मूर्ति लाइए और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करिए। आप बड़ी बड़ा भी शेर मिलता है मार्केट में, बहुत बड़ा भी मिलता है। शेरों का जोड़ा रखने की ज़रूरत नहीं है, एक ही शेर काफ़ी होता है। तो शेर का जोड़ा भी आप रख सकते हैं, ये आप पर है। एक शेर भी आप ला के रख सकते हैं अपने घर की पूरब दिशा में आप इसको रखते हैं तो आपकी पद प्रतिष्ठा और शक्ति बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ती है और आपको धन लाभ हर कहीं से होने लगता है। माता रानी की कृपा भी आपको मिलने लगती है। तो आज हमने बताया कि शेर को किस दिशा में रखें और कौन सा शेर श्रेष्ठ होता है। वैसे तो मिट्टी का शेर भी आप रख सकते हैं, टेराकोटा, लेकिन मिट्टी के शेर एक मुहावरा भी है ना, मिट्टी का शेर। तो मिट्टी का शेर पावरलेस होता है, जबकि पीतल का जो शेर होता है शक्ति संपन्न होता है। आप पीतल का शेर ही सर्वश्रेष्ठ होता है और पीतल का शेर ही आपको रखना चाहिए। रबड़ वाला, खिलौने वाला शेर आपको नहीं रखना चाहिए। जो लोग बच्चे खेलने में यूज़ में लेते हैं वो वैसा शेर भी आपको नहीं रखना चाहिए। कलरफुल क्रिस्टल वाला या वैसा शेर भी आपको नहीं रखना चाहिए। सब सिर्फ पीतल का शेर ही श्रेष्ठ होता है। वास्तु की दृष्टि से भी पीतल का शेर श्रेष्ठ होता है। तो आप अपने शेर को रखकर अपने वास्तु को संयोजित कर सकते हैं, उन्नत कर सकते हैं और वास्तु देवता को भी प्रसन्न कर सकते हैं। आप वास्तु अनुरूप वस्तुएँ अपने घर में रखकर अपना वास्तु दोष भी दूर कर सकते हैं। वास्तु में ऐसी अनेक चीज़ें हैं जो आप अपने घर में रखते हैं तो आपका वास्तु दोष मिट जाता है। ऐसी चीज़ों में हाथी है, घोड़ा है। अगर आप लाल रंग का हाथी दक्षिण दिशा में रखते हैं या लाल रंग के भागते हुए दौड़ते हुए घोड़े अपने घर में रखते हैं मूर्ति के रूप में, तो आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। बिज़नेस में आपका ग्रोथ होती है, बिज़नेस में आप छा जाते हैं ज़माने पर, ऐसी आपकी स्थिति होती है। आप ऊँट भी रख सकते हैं। ऊँट जो होता है हॉल में रखना चाहिए, ऊँट को भी आप रख सकते हैं। इसी तरह से अन्य बहुत सारी चीज़ें हैं जो वास्तु की दृष्टि से घर में रखना शुभ होता है। हमने अनेक चीज़ों की जानकारी अपने वीडियो में आपको दी है, तो आप हमारे चैनल डॉक्टर drumashree को सब्सक्राइब करिए, जिससे वो वीडियो भी आप देख सकें और फ़ायदा उठा सकें जो वास्तु से रिलेटेड होती हैं। हम एस्ट्रोलॉजर हैं और 25 साल से एस्ट्रोलॉजी कर रहे हैं। आप हमारे इस ज्योतिषीय ज्ञान का फ़ायदा भी उठा सकते हैं। इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी के ज़रिए हमसे संपर्क करना पड़ता है। अभी नवरात्रि ऑफ़र चल रहे हैं, उसका लाभ आप ले सकते हैं। मात्र 1100 में आपको कुंडली परामर्श दिया जा रहा है। बाद में ये मूल्य बढ़ जाएगा, तो आप असुविधा से बचने के लिए अभी तुरंत परामर्श लीजिए, जिससे आपको लाभ हो सके। आप जिस भी किसी समस्या से जूझ रहे हैं उससे आप हमसे परामर्श लेकर मुक्त हो सकते हैं। यानी अगर आप गरीबी से जूझ रहे हैं तो आपके जीवन में पैसा ही पैसा आ जाएगा, और दाम्पत्य जीवन में कलेश है तो कलेश भी आपके मिट जाएंगे। लेकिन पति पत्नी संबंधी मैटर है तो पति पत्नी दोनों की ही कुंडली मुझे भेजी, मतलब कुंडली नहीं भेजनी है, डिटेल भेजनी है, date of birth, time of birth और प्लेस ऑफ बर्थ, ये भेजकर आप परामर्श ले सकते हैं। इस इस ऑफ़र के तहत कुंडली आपको नहीं भेजी जाएगी, बस परामर्श ही दिया जाएगा। आपकी बर्थ डिटेल नहीं है तो पाम प्रिंट भेजकर हैंड पाम एनालिसिस करा सकते हैं, आप फ़ोटो एनालिसिस भी करा सकते हैं। पाम एनालिसिस का भी चार्ज ग्यारह सौ रुपये मात्र है और फेस फ़ोटो एनालिसिस का भी चार्जेस ग्यारह सौ रुपये मात्र है। अगर आप ये तीनों ऑफ़र लेना चाहते हैं, जन्म पत्री से संबंधित या पाम रीडिंग से संबंधित या फ़ोटो एनालिसिस से संबंधित, तो तीन हज़ार तीन सौ रुपये आपको हमारे अकाउंट में जमा कराने पड़ेंगे, जिसकी डिटेल आप जो ईमेल आईडी से जान सकते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन में दी हुई होती है। तो आज का वीडियो हम समाप्त करते हैं। I hope आपको पसंद आया होगा। Thank you so much.